हेलो आजकी क्लास के अंदर जो आपके örटमिट कार्शनिEMA है इड्च करेंगे जिसने भी अभी तक अपने planets क्याईसरिक्ट के लेखे SM2 पितलम पितलद के गत्रें जो आपको एक्जाम में जाने से पहले पता होनी चाहिए तो आई यह देखते हैं admit cards की क्या instruction होगी पहला देखते हैं सबसे पहले देखेंगे आपका यह details आपके पहले पेज की उपर ही आपके किस course के लिए आपने apply किया कौन से आपकी data 18 तारीक की आपकी data 18 जून की आपकी data सभी को यह date पता होगी तो इस आपको याद रखना है कि 9 बजे आपका जो gate होगा examination का वह आपका gate बंद हो जाएगा उसके अलावा जो आपकी entry स्टार्ट होगी वह आपकी होगी साड़े साथ बजे तो साड़े साथ बजे से 9 बजे तक का टाइम है लगपक 15 गंटे का टाइम है 9 बजे शाप gate बंद हो ज साड़े 8 बजे से पहले पहले आपको examination center पहुचना है बिल्कुल सेटल डाउन हो जाए और उसके बाद आप examination center के अंदर एंटर कर सकते हैं 9 बजे गेट आपका बंद हो जाएगा test center नंबर याद रखेंगे आप ठीक है test center आपका नंबर होगा हो सकता आपको OMR street के ओपर यह पेपर होगा उसी पेपर का आप subject देंगे उसके अलावा कोई भी आप unfair means use नहीं करेंगे इसके बाद यह लिके इससे तो आप सब चीजे तो आपको पता ही है already उसके अलावा gate closing time से आपको center पर पहुचना है 9 बजे से पहले आपको वहां पहुचना है उसके अलावा exam खतम ह होने से पहले आपको वहां से नहीं उठने दिया जाएगा तो जब तक आपका कह सकते हैं कि तीन घंडे आपके समाप नहीं हो जाते आप exam छोड़के वहां से नहीं जा सकते उसके बाद last में आपकी undertaking है undertaking के नीचे ही आपके तीन columns आपके दिए में signatures के पहला जो आपका signature जो column आपका होगा वह आपका left thumb impression आपका इसकी उपर लगेगा left अंगूठा आपका इसकी उपर लगना चाहिए आप लिखावा तो यह कि आपको exam center से पहले इसको बढ़ना है लेकिन exam center पे भी आप expect कर सकते हैं कि वहां पर आपको facility प्रोवाइड करवाई जाएगी कि वहां से important column रहेगा वह आपका रहेगा last वाला column सभी बच्चों को याद रखना है इस column के अंदर जो आपके signatures होने हैं वह आप examination से पहले नहीं भरके जाएंगे वह आप तभी भरेंगे जब आपका examination का जो इन्विजिलेटर होगा आपका जो examination जो teachers होंगे जब आपकी seat पे आपके सामने ही भरेंगे उनके सामने ही आप अपने signatures करेंगे आपको instructions दिए गया है कि पहले से ही आप अपना जो वेनी होगा जो आपकी location होगे आप उसको पहले से देखके रखें ताकि आपको वहाँ पर जाके कोई भी दिक्कत नहीं आती उसके अलावा point number 10 में लिखा हुए कि अगर आप किसी religious attires को belong करते तो आप एक तरीके से आपको instructions दिये गए है कि आप advice दिगए आपको क्या पहले आजाए ताकि आपकी अच्छे से checking हो पाए अच्छे से आपको examine किया जाए उसके बाद यह आपको अंदर जाने दिया जाएगा ठीक है उसके अलावा उसके अलावा all examination are to be under the surveillance of the cctv और वहां पर jammers लगे होंगे तो यह आपके जो phones वगयर होंगे जो भार भी खड़ा होगा तो उनके जो phones वगयर होंगे हो सकता है वो ना चले जो net वगयर हो सकता है उनका वो ना चले उसके अलावा कोई भी mobile phones या कोई भी electronic device आपको वहां पर enter नहीं करने दिया जाएगा चार चीज़े के लिए आपको बोला है सिरफ कि यह चार चीज़े ही आप लेके जा सकते वो चार चीज़े कौन से हो गई एक तो आप अपने personal water bottle लेके जा सकते है जो transparent होनी चाहिए जो 20 लपे कि आपकी किनली वली bottle आती है बिसलरी की जो bottle आती ह सिरफ वो ही bottle आप लेके जा सकते है और कोई bottle आप लेके नहीं जा सकते है उसके अलावा आप अपना admit card लेके जा सकते है आपको याद रखना है कि आपका clear printout होना चाहिए अच्छा यह mandatory नहीं है कि आपको जो printout होना चाहिए वो आपका color होना चाहिए या वो आपका black and white होन उसके अलावा दो passport size photo आप लेके जाएंगे दो passport size आप लेके जाएंगे लगबग आप मानके चले trzy photos आप लेके जाएंगे एक तो आपके उसके उपर ही paste हो जाएगे आपका जो admit card है उसके अलावा दो passport size photo ऑरिजिनल आपका ID proof होना चाहिए उस ID proof के अंदर आपका क्या क्या आ सकता है, आपका PAN card आ सकता है, ड्राइविंग लाइसेंस आ सकता है, वोटर ID card आ सकता है, पासपूर्ट आ सकता है, या अधार card आ सकता है, यह सारी चीज़े आपके आज़ाती है, आप जब हम बात करें आपने original ID proof की, फोटो कॉपी या दखने, फोटो कॉपी आपकी नहीं चलेगी, फोटो कॉपी चल सकती है, लेकिन आपको फिर भी आप कोशिश कीजिए, कि आपका valid ID proof होना चाहिए, फोन में फोटो दिखाने की कोशिश करेंगे, या प्रिंट आउट दिखाने की कोशिश करेंगे, तो वो आपका left thumb का impression लगेगा, आपका admin card पर जो आपने column देखा था, वो भी आपका clear होना चाहिए, ऐसा नहीं है, कि उसमें एक तरीके से अपने हाथ हिला दिया हो, अगर clear नहीं हो तो दिक्कत हो जाएगा, तो वो भी बिलकुल clear, आप पहले से ensure करके चलेंगे, कि आपके thumb के लगाएंगे, अपने admin card के उपर, और वो बिलकुल clear copy होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए, तो इस चीच का भी आप ध्यान रखेंगे, उसके अलावा, उसके अलावा देखिए, आप कोई भी shoes, footwear नहीं पहन के जा सकते, जो thick sole का है, shoes और footwear वैसे तो आप पहन के जा सकत belt के लिए objection महाँ पर आए, या आपकी ring के लिए objection है, तो आप ये सब चीज़े भी नहीं लेके जाएंगे, ये चीज़े आप यादवे कि कोई भी ring, कोई भी phone, कोई भी belt अगयरा है, कोई भी घड़ी भी आप avoid कीजे, कि हो सकता है, घड़ी भी आपको ना लेके जाने दिया कि आपको restrict रहना है, जब हम मठारत आरे की बात करें, जब आप exam देने जाएंगे, उसके इलावा आपके admit card के साथ ये declaration form भी है, अच्छा कुछ लोगों ने आपका अधार कार्ट के थ्रू ये आपका form भारा था, जिन्होंने अधार कार्ट के थ्रू फॉर्म भारा था, उ होना चाहिए, अगर ये declaration form नहीं हुआ, तो हो सकता है कि वो आपको allow ना करे, सभी बच्चों को मैं तो advise करूंगा कि declaration form लेखे चले जाना, अगर वो मांगते हैं तो वहीं पर ही भरके उनको दे देना, चाहिए आपने अधार कार्ट से भराओ, चाहिए आपने ना भराओ, तो कोशिश कीजिए कि declaration form आप वहाँ पर लेके जा सके, ठीके, तो ये हमारा छोटा सा वीडियो था, आपको instructions बताने के लिए, ताकि आपको सारी चीज़ी समझ आ जाए, कि क्या क्या आपके instructions होना चाहिए, ताकि आपका examination साई से जाए, सभी को मेरी तरफ से all the best, best of luck आपक